टॉस जीतकर पहले बैटिंग करते हुए भारतीय टीम 20 ओवर में 9 विकेट पर 133 रन ही बना सकी। भारत की ओर से सूर्य कुमार ने 40 बॉल पर अड़सठ रन बनाए, जिसमें छह चौके और तीन छक्के शामिल रहे। उनके अलावा कोई भी भारतीय बल्लेबाज कुछ खास योगदान नहीं दे पाया। साउथ अफ्रीका की ओर से लुंगी एनगिडी ने चार और वेन पार्नेल ने तीन विकेट चटकाए। साउथ अफ्रीका ने भारत को रोमांचक मुकाबले में पांच विकेट से हरा दिया है। टीम इंडिया ने अफ्रीकी टीम को जीत के लिए 134 रनों का टारगेट दिया था, जिसे उसने आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। अफ्रीकी टीम की जीत के हीरो एडेन मार्करम और डेविड मिलर रहे, जिन्होंने शानदार पारियां खेली। मिलर ने नाबाद उनसठ रनों की पारी खेली, जिसमें चार चौके और तीन छक्के शामिल थे। वहीं एडेन मार्करम ने बावन रनों का योगदान दिया। मार्करम ने अपनी पारी में छह चौका और एक छक्का लगाया। इस जीत के साथ ही साउथ अफ्रीका ग्रुप दो के टेबल में पहले नंबर पर आ गई है। वहीं भारत अब दूसरे नंबर पर फिसल गया है।